धनुराशि वाले जातक किस्मत का जादुई पन्ना खुलेगा। अब आंखों के आंसू खत्म होने वाले हैं। स्वागत है मित्रों आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dhanu Ki Duniya में। दोस्तों, आने वाले तीन दिन यानी कि 9, 10 और 11 मार्च बेहद खास हैं। ये तीन दिन कैसे रहेंगे, ग्रह नक्षत्रों की क्या चाल है, कैसे परिवर्तन हुए हैं, इसका असर आपको इन तीन दिनों में क्या देखने को मिलेगा, इस वीडियो में हम लोग यही जानेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं और जानते हैं ये तीन दिन आपके जीवन के कैसे रहेंगे। मित्रों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से निवेदन है, भाई बंधुओं से, माताओं से, बहनों से गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, नीचे जो लाल बटन दिख रहा है उसे दबाइए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब कर दिया है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की और जानते हैं ये तीन दिन आपके जीवन के कैसे रहेंगे। दोस्तों, इन तीन दिनों में जो है जातकों को स्वयं को यानी कि खुद को भावनात्मक रूप से काफ़ी मजबूत महसूस कराना है, खुद को काफ़ी मजबूत रखना है। इन तीन दिनों में शुरुआत से ही सकारात्मकता का संचार मन में होगा। ऑफिस में गुप्त शत्रुओं से सावधान रहें, अलर्ट रहें। बॉस के सामने जो है बैक बाइटिंग हो सकती है, जिससे उनकी नज़रों में आपकी छवि में टेढ़ लगने की चांसेस बढ़ते दिखाई दे रहे हैं। व्यापारिक समझौते हो सकते हैं। कोई बड़ी डील निर्णायक मोड़ पर चल रही हो तो उसे भुनाने के लिए आज का दिन शुभ रहेगा। हड्डियों से संबंधित कोई दिक्कत हो सकती है, जिसके कारण ये तीन दिन दर्द से परेशान रहेंगे आप। जीवन साथी या मित्रों के साथ कुछ खट्टास चल रही है जीवन में तो उसे सुधारने का प्रयास करें, दूर करने का प्रयास इन तीन दिनों में आपको करना चाहिए। दोस्तों, ये तीन दिन छोटी-छोटी बातों को लेकर झुंझलाने की आवश्यकता नहीं है। ग्रहीय स्थितियां गुस्सा दिलाएंगी। ग्रहों की ऐसी स्थिति है जो आपको क्रोध दिलाएगी, गुस्सा दिलाएगी, लेकिन खुद को कंट्रोल रखते हुए दिन ये तीन दिन जो है व्यतीत करने का प्रयास करना चाहिए। ये तीन दिन ऑफिस में अधीनस्थों से कंपटीशन रहेगा, इससे तनाव तो बढ़ेगा, लेकिन इसके कारण समय से काम कर पाने में भी आप सफल रहेंगे, सक्षम हो पाएंगे। दोस्तों, बड़े क्लाइंटों से पूरा सहयोग इन तीन दिनों में मिलने वाला है। व्यापारी वर्गों के लिए ये तीन दिन अच्छी खबर लेकर आने वाला है, बढ़िया खबर लेकर आने वाला है। दोस्तों, इन तीन दिनों में कम मिर्च मसाले वाले भोजन को वरीयता दें, यह आपकी सेहत के लिए अच्छा होगा। परिवार में चल रही विवादित बातों को सूझबूझ से समाप्त कर प्रेम से रहने के लिए पहल करना चाहिए।
दोस्तों, ये जो तीन दिन है, मन में नकारात्मक विचारों को पनपने से रोकना होगा। दिन की शुरुआत से ही ये पहला ही दिन से आपको नकारात्मक मानसिकता परेशान कर सकती है, परंतु अपने आप को इधर उधर बहकने मत दीजिए, भटकने मत दीजिए, क्योंकि अगर आप अपने मन को कंट्रोल कर लीजिएगा तो आपके किस्मत का जादुई पन्ना इन तीन दिनों में खुल सकता है। नौकरी करने वालों के लिए ये तीन दिन अच्छा जाने वाला है, तो वहीं उच्च अधिकारियों का पूरा सहयोग भी प्राप्त होगा। काम के बीच में आ रही समस्याओं का समाधान निकलेगा। पैतृक व्यापार करने वालों को लाभ होता हुआ दिखाई दे रहा है। सकारात्मक ग्रह स्थितियां आय में वृद्धि कराएंगी। विद्यार्थियों को शिक्षा में उन्नति मिलने के योग बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिससे आने वाली परीक्षा में भी वर्ष भर की गई मेहनत आपको रंग लाएगी। मांसपेशियों में दर्द होने की आशंकाएं दिखाई दे रही हैं, जिसको लेकर सचेत रहने की भी सलाह दी जाती है। माँ से माँ से जो है स्नेह आपको रखना चाहिए, माँ से बनाकर रखें। ये तीन दिन कोशिश करनी चाहिए कि चेहरे से जो है मुस्कुराहट कम ना हो, क्योंकि ग्रहों की स्थितियां मूड ऑफ कर वाद विवाद कराने के फिराक में है। ऑफिस में महिला सहकर्मियों का सम्मान करें, उनकी रिस्पेक्ट करें, इज्जत करें। उनका सहयोग आपके टारगेट पूरा करने में आपकी मददगार साबित होगा, आपकी मदद करेगा। बड़े व्यापारियों को लाभ होने में संदेह है, इसलिए सभी निवेश सोच समझ कर करने में ही समझदारी है। युवाओं को मित्रों के साथ तालमेल बनाकर चलने की सलाह दी जाती है। घुटने में दर्द हो सकती है, जिसके कारण चलने फिरने में भी दिक्कत का सामना करना पड़ेगा। भाइयों के मध्य तनाव उत्पन्न हो सकता है, बात को संभालने की कोशिश आपको करनी चाहिए। ये तीन दिन धार्मिक गतिविधियों की ओर आकर्षित आप रहेंगे। ये तीन दिन सूर्य नारायण को अर्घ दें। आजीविका के क्षेत्र में उनका आशीर्वाद अत्यंत जरूरी है। काफी दिनों से मंदिर जाकर भगवान की दर्शन न किए हो तो ये तीन दिन अवश्य जाएं, मंदिर जाएं, उनके दर्शन करें। ऑफिस में मल्टीटास्क करने वालों के लिए ये मल्टीटास्क करने का मौका भी मिल सकता है, जिससे आपके भीतर काम करने की क्षमता का और विकास होगा। ये तीन दिन किसी को उधार देने पड़े तो उसकी विश्वसनीयता को परख लें, तभी किसी को धन दें, नहीं तो बाद में पछताना पड़ सकता है। ठंड से बचकर रहने की सलाह दी जाती है। अभी बहुत जगहों पे ठंड है, ख़त्म नहीं हुआ है, इसको ख़त्म ना समझें, क्योंकि अभी का जो ठंड है यही परेशान करता है। इसलिए थोड़ी अगर ठंड है तो सावधानी बरतें, बचकर रहें।
दोस्तों, सदस्यों के साथ संबंधों में खटास ना आने दीजिए इन तीन दिनों में। इनके लिए उनको समय दीजिए, वक्त दीजिए, ताकि उनके मन में कोई उटपटांग की बातें ना पनपे। ये तीन दिन चिंता जो है सता सकती है। चिंता किसी की किसी बात को लेकर, किसी चीज़ को लेकर परेशान कर सकती है। ऐसे में चिंता को अपने आसपास भी ना भटकने दें। अगर ऐसा होगा तो आपके बने बनाए काम बिगड़ सकते हैं, आपका मन नहीं लगेगा किसी काम में। नौकरी पेशा से जुड़े लोगों को सहयोगियों की मदद मिलेगी, उनके जो पार्टनर्स हैं काम करने वाले, उनकी मदद मिलेगी, जिसके कारण काम करने में मन जो है लगेगा। ये तीन दिनों में कारोबारी जो है धन को थोड़ा बचा कर रखें, धन डूब सकता है, इसके लिए व्यर्थ के निवेश से बचना होगा। स्वास्थ्य की दृष्टि से किडनी से संबंधित समस्या के प्रति अलर्ट रहें, साथ ही पानी का सेवन वर्तमान में बढ़ा देना चाहिए। अभिभावकों को जो है इस राशि के छोटे बच्चों पर पैनी निगाह रखने की सलाह दी जाती है, क्योंकि उन्हें गिरकर चोट लगने की इन तीन दिनों में आशंकाएं दिखाई दे रही हैं। छोटे भाई बहनों की गतिविधियों पर उचित नजर रखें, अन्यथा उनके आचरण बिगड़ सकते हैं। ये तीन दिन शुरुआत से ही किन्हीं बातों को लेकर असमं जो है असमंजस की स्थिति दिखाई दे रही है। मन को व्यतीत करने वाली कोई भी गतिविधियों में हिस्सा मत लीजिए। कार्यक्षेत्र में छवि पर कोई दाग ना लगे, इसके लिए विशेष ध्यान रखें, अपने प्रयासों में कमी ना रखें। नई नौकरी के लिए आवेदन भरने के लिए ये जो है तीन दिन बहुत ही अच्छे हैं। व्यापारियों को विवादों से बचकर रहना होगा। मार्केट में आपकी छवि खराब हो सकती है, इसको लेकर भी अलर्ट रहें। ये तीन दिन पुनः पुरानी बीमारी समझ जो है परेशान कर सकती है। ऐसे में उचित समय पर डॉक्टर से सलाह लेना ठीक होगा। पेट से संबंधित रोगों को लेकर थोड़ा सा सावधान रहें, अलर्ट रहें। पित्त से लाभ मिलने की भी संभावना है, पिता माफ कीजिएगा पिता से। ये तीन दिन हताश ना हो, बहुत ऐसे काम होंगे जिसमें हताशा आपको हाथ लग सकती है। ऐसे में काम ना बनने पर पीछे ना हटे, बल्कि सही समय की प्रतीक्षा करनी चाहिए आपको। ऑफिस में कामों का अधिक भार रहेगा, ऐसे में जो है कुंदन की भांति तपते हुए अपना लोहा मनवाना होगा। व्यापारियों को कानूनी दांव-पेंच से बचकर रहना होगा। कोई भी लीगल डॉक्यूमेंट बिना पढ़े साइन मत करिए। सेहत को देखते हुए जो है थोड़ा सा सावधानी रहने की सलाह दी जाती है। छोटे बच्चों का ध्यान रखें, फीवर होने की आशंका है। दोपहिया वाहन चलाते समय हेलमेट अवश्य पहने, दुर्घटना होने की आशंका है। ससुराल पक्ष से कोई अशुभ समाचार सुनने को मिल सकता है तीन दिनों में, तो थोड़ा सा सावधान रहिएगा। पिता के स्वास्थ्य का भी ध्यान आपको इन तीन दिनों में रखना चाहिए। ये तीन दिन महागणपति यानी कि गणेश जी की उपासना करिए। दिन की अगर शुरुआत करिएगा उनकी पूजा से तो आपका दिन ये जो है मंगलमय बीतेगा, अच्छा बीतेगा। ऑफिस में बॉस की बातों से को आपको महत्व देना चाहिए। उनसे यदि कुछ सीखने का मौका मिले तो उसे हाथ से ना जाने दें। ऑफिस में महत्वपूर्ण दस्तावेजों पर हस्ताक्षर करते समय उसे अवश्य पढ़ लीजिए, अन्यथा कानूनी प्रतिक्रिया में आप फंस सकते हैं। विदेशी यात्रा की तैयारी करने वाले व्यापारियों को सजगता के साथ जाने की मतलब जो है जाने की सलाह है। जाने से पूर्व एक बार सामने वाली पार्टी की अवश्य बात सुन लीजिएगा। हेल्थ में बीमार चल रहे लोगों को दवाइयों को लेकर लापरवाही बिल्कुल भी नहीं बरतनी चाहिए। सदाचारी दोस्तों के साथ ही समय बिताएं इन तीन दिनों में, गलत संगत आपको रास्ते से भटका सकती है, इसके प्रति सचेत रहें। तो दोस्तों यही था आने वाले तीन दिन आपके जीवन के कैसे रहेंगे। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए। चैनल पे हमारे पहली बार आए हैं तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। सब्सक्राइब कर दिया है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए मिलते हैं आप सभी से एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुश रहें, मुस्कुराते रहें, आसपास सफाई रखें, घर वालों का ख्याल रखें, साथ ही साथ अपना भी ख्याल रखें। ये तीन दिन मंगलमय बीते, शुभ बीते, अच्छे बीते, यही कामना करते हैं। जय श्री राधे, जय भोलेनाथ, हर हर महादेव, बम बम भोले।